सियावर रामचंद्र की जय, श्री रामानंद भगवान की जय, श्री राधे राधे। भक्तों, ठाकुर जी का विधान जो होता है जल्दी समझ में नहीं आता है, मनुष्यों के लिए वो अज्ञात रहता है, किंतु प्रभु अपनी कृपा का विधान चालू रखते हैं जिससे जीव का कल्याण हो। और मनुष्य भविष्य को पूर्ण रूप से नहीं जानता है ना, इसलिए वो अपनी बुद्धि से कार्य करता रहता है। चंद्रहरि जो बाद में चल के सुखानंद जी बनते हैं, वो रमा भारती नामक एक सन्यासी से सन्यास ले लिए थे और बनारस में नीची बाग नामक मोहल्ला अब है, वहाँ एक बाग था और कुछ हल्की छोटी मोटी बस्ती भी थी, तो वहाँ पर वो रहने लगे हैं। वहाँ उस समय शहर नहीं था, दो चार दस गांव, दो चार दस घर ही थे, गांव जैसा था। अब उस निर्जन स्थान में अकेले रहते थे वो, और समय पर भिक्षा आ जाती थी, उसे पाकर एकांत मन से भजन करते रहते थे। जनता का आवागमन भी उन्होंने बंद कर दिया। रात्रि में कभी-कभी वो फफहा वाला सर्प दिखाई देता था, फाफा मऊ वाला, जो आसन पर चढ़ करके डस नहीं सका था उनको। पहले मैंने सुनाया था आपको। वो यहाँ क्यों आता है? वो फाफा मऊ में देखा था जो इलाहाबाद के पास, और अब यहाँ वाराणसी में नीची बाग में क्यों दिखाई पड़ता है, समझ में नहीं आता था। इसी चिंता में वे रहते रहते थे कि क्यों आता है, परंतु इस विषय में कुछ निश्चय नहीं कर पाते थे। एक दिन प्रातःकाल वे इसी चिंता में निमग्न थे। उसी समय महर्षि ऋचीक ने, जिनका भागवत जी में नाम है भक्तों, एक पुष्प विशेष पर आसीन होकर के कहा, तुम किस चिंता में पड़े हो? तुम्हारा काल निकट है, वो सर्प काल स्वरूप है जो तुम्हें भयभीत कर रहा है। तुम्हारी आयु समाप्त होने पर है। जाकर अपने गुरु से पूछ लेना, वे मेरे वाक्य को समझेंगे। तुम अपनी सिद्धाई के मद में चूर हो, तुम्हें क्या पता कि क्या होने वाला।
यदि तुम्हारी इच्छा कुछ दिन जीने की है और तुम्हारे गुरु भी उसका समर्थन एवं पोषण करें तो पंचगंगा घाट पर जाकर के श्री वैष्णवाचार्य जगत गुरु स्वामी श्री रामानंदाचार्य जी के कृपा पात्र शिष्य बन जाओ। वे ही तुम्हें आयु प्रदान कर सकते हैं। इस वाणी को सुन करके वे स्तब्ध रह गए। उस समय कुछ करते धरते नहीं बनता था और न कुछ सोचने विचारने में बुद्धि काम देती थी। वे सीधे अपने गुरु के पास गए, चरण वंदना करके सब वृत्तांत कर सुनाया। रमा भारती ने अपने योग बल से भावी घटना चक्र को देख लिया। कहा, बहुत ठीक है, चलो मैं भी आचार्य चरण के पास चलता हूँ। तो गुरु और शिष्य दोनों ही नीची बाग से श्रीमठ के लिए पंचगंगा घाट के लिए चल पड़े। मार्ग में ब्रह्मचारी चंद्रहरि की अपूर्व दशा हुई। मरण त्रास तो चलते चलते ही दूर हो गया था, रह गई थी स्वामी जी के प्रसाद अमृत की वासना। उन्होंने अपने गुरु से कहा, मुझे स्वप्न में एक महात्मा ने पंचगंगा घाट पर नहाने का उपदेश दिया था और जिस दिन मैं इस पुरी में आया, संभवतः उसी दिन पंचोली ने उस घाट पर स्नान कराया और बिंदु माधव जी का दर्शन कराया, परंतु उस दिन स्वामी जी के दर्शन का सौभाग्य नहीं प्राप्त हो पाया। आज मैं समझ रहा हूँ कि उन महात्मा ने उसी भाव को लक्ष्य करके वैसा उपदेश दिया था। भारती जी बोले कि ये सब भगवान की लीला है, देखते चलो आगे क्या होता है। स्वामी जी की कृपा सब पर होती है, उस द्वार से कोई विमुख नहीं होता है, सबकी आशा पूरी होती है। साक्षात भगवान ही पृथ्वी पर विराजमान हैं। हाँ, उनका दर्शन बहुत कठिनाई से मिलता है, बड़े भाग्य से ही मिलता है। एक बार मुझे भी वो अमोघ दर्शन प्राप्त हुआ था। चंद्रहरि के गुरुदेव जो रमा भारती थे, उन्होंने कहा अपने शिष्य से कि रामानंद भगवान का दर्शन मुझे एक बार प्राप्त हुआ था, आज देखें क्या भाग्य में बना है। इस प्रकार बातें करते करते वे दोनों लोग ही श्रीमठ में पहुंचे। मध्याह्न का समय था। स्वामी जी श्री प्रसाद पा करके विराजमान थे।
स्वामी अनंतानंद जी महाराज सेवा में थे और महाराज वो जो फाफा मऊ में खतरनाक सर्प दिखलाई पड़ा था, त्रिकोणमुखी, वो त्रिकोणमुखी नाग भी अपने उद्धार की प्रार्थना कर रहा था, वहीं पहुंचा हुआ था वो भी। गुफा के बाहर नाग था, भीतर आचार्य चरण विराजमान थे, बीच में पर्दा पड़ा था। चंद्रहरि तुरंत उस नाग को पहचान गए और उस नाग ने मधुर संस्कृत भाषा में अपना वृत्तांत निवेदन किया। महाराज, वो नाग सामान्य नहीं था, उस संस्कृत भाषा में बोला वहां भगवान रामानंद के पास में। उसने कहा, भगवान, मैं फफहा का रहने वाला फायलरू जात का नाग हूँ, फालैरू जाति का नाग हूँ। मेरे डर से फफहा में गंगा तट पर अकेले कोई दिन में स्नान नहीं कर सकता था, रात को तो वहां कोई ठहर ही नहीं सकता। गांव वाले परदेशियों को भी रोक देते थे। एक दिन यही विप्र कुमार जो यहाँ आपके अपने गुरु के साथ आए हैं आपके पास, अपने एक मित्र के साथ रात में वहां पहुंचे थे। वे अनभिज्ञ थे, किसी ने निषेध भी नहीं किया। मैं इन्हें डसने दौड़ा, इनका मित्र तो डर कर भाग गया, परंतु ये आसन पर बैठे रह गए, डरे नहीं। मैं आसन पर चढ़ नहीं सकता था। अस्तु रात भर मैं इनके आसन को चारों तरफ से घेर कर बैठा रहा कि तनिक भी छेड़छाड़ हो तो काटूं। कुमार को ज्ञात हो गया कि उनके आसन पर चढ़ने की हिम्मत मुझको नहीं है, इसलिए अपने आसन पर रात भर सावधान रहे, हिले डुले नहीं। मेरी एक न चली और मैं क्या करता, हार करके वापस अपने बिल में आ गया। अवसर पा करके वे यहाँ आकर नीची बाग में रहने लगे। मैं भी देव विद्या से सब वृत्तांत जानकर फिर उन्हें डसने नीची बाग आ गया। वहां ऋचिक ऋषि ने इन्हें सावधान कर दिया और मुझे भी फटकारा कि तू बिना समझे लोगों को क्यों काटा करता है। तू तो पूर्व जन्म में बड़ा भारी पंडित था, सबको शास्त्रार्थ में हराया करता था, इससे तुझे बड़ा अभिमान हो गया और तूने गर्ववश एक संत का अपमान किया। इसी पाप से तू इस नाग योन में पैदा हुआ है, सर्प बना हुआ है।
और काल की प्रेरणा से निरपराध लोगों को उस समय जो काट रहा था फाफा मऊ में, फफहा में, वही तेरी आदत पड़ी हुई है। ऋचिक मुनि ने डांट करके वो सर्प कह रहा है गुरुदेव भगवान से कि ऋचिक मुनि ने डांट कर मुझसे कहा कि तू चेत और श्रीमठ में जा, आचार्य चरण की कृपा से इस दुष्ट योनि से तेरा उद्धार हो जाएगा। दया निधान, मुनि की कृपा से मुझे पूर्व जन्म का ज्ञान प्राप्त हो गया है। अब आप इस दुष्ट योनि से मेरा उद्धार कर दीजिए। पर्दा खुला, स्वामी जी की आज्ञा से सेवा में उपस्थित अनंतानंद जी ने जल के छींटे मारे और सर्प फरफरा करके अदृश्य हो गया और सुंदर देव रूप धारण करके स्तुति और जय जयकार करता हुआ स्वर्ग चला गया। आकाश मार्ग से जाते हुए उसे बहुत लोगों ने देखा था। आश्चर्य में पड़ करके बहुत लोग मठ में आ गए और फिर महाराज जी अर्थात गुरु भगवान ने पर्दा लगा दिया। जब सब वृत्तांत जान करके लोग चले गए और सत्संग का समय हुआ तब पर्दा खुला। चंद्रहरि ने अपने गुरु के साथ प्रणाम किया। अनंतर रमा भारती ने कहा, जो सर्वज्ञ हैं उनसे कुछ कहने सुनने की आवश्यकता नहीं, फिर भी मरणोन्मुख मेरे शिष्य का वृत्तांत चतुर्नाग ने कह ही दिया है। हम भी महर्षि ऋचिक की आज्ञा से सेवा में प्रस्तुत हुए हैं। ये मेरा शिष्य बड़ा सत्पात्र है, इसे विरक्त मार्ग में दीक्षित कीजिए गुरुदेव भगवान। इसके कृतार्थ होने से मैं भी कृतार्थ हो जाऊंगा। आज्ञा हुई गुरुदेव भगवान की कि जाइए गंगा स्नान करा के लाइए, और इस आज्ञा का तुरंत पालन हुआ। स्वामी जी ने ब्रह्मचारी को दीक्षा दे करके सनाथ किया। वो दीक्षा भी अपूर्व थी भक्तों। पंच संस्कार पूर्ण होते ही दीक्षित का कायाकल्प हुआ, उसकी भीतर की आंखें खुल गईं। अब चंद्रहरि का नाम गुरुदेव भगवान श्री रामानंद जी महाराज ने सुखानंद रख दिया।
और यही नाम सुखानंद ही प्रख्यात हुआ। दीक्षा के इस अद्भुत प्रभाव से भारती जी बहुत प्रभावान्वित हुए और बोले, स्वामीन, कुछ मुझे भी भिक्षा मिले। स्वामी जी ने कहा अच्छा आप हृदय कमल पर ऐसा जमकर भगवत ध्यान कीजिए कि अपनी सब बातें भूल जाइए। योगीराज रमा भारती जी ने ठीक ठीक आज्ञा का पालन किया और उस ध्यान में जब वो निमग्न हो गए, तब उन्हें ब्रह्म स्वरूप रूप का यथार्थ बोध हो गया और उन्होंने वैश्वानर, तेजस और प्राज्ञ की एक रास्ता अंतर्यामी में प्रत्यक्ष देख ली। तुरिया की व्यापकता जागृत स्वप्न और सुसुप्ति में अभिभाषित हुई। अज्ञान के आवरणों को भी उन्होंने देखा। अनेक ब्रह्मांडों में घूम आए। विचित्र सृष्टि देखते देखते थक गए। केवल एक घड़ी के भीतर ही सब बातें हुई। ध्यान भंग होने पर उन्होंने सब बातें कह सुनाई। स्वामी जी ने उनको आत्मज्ञान का अधिकारी जानकर जीव और ब्रह्म का भेद लक्षण तथा दोनों का तत्वतः भेद एवं परस्पर का अपृथक संबंध समझाकर उन्हें सच्चा ज्ञानी बना दिया। और भक्तों, अब वे माया मरीचिका के भेद को भी समझ गए। अब महाराज दोनों गुरु शिष्य दोनों ही वहीं रहने लगे। जो पहले इनके शिष्य थे चंद्रहरि, अब तो वो स्वामी सुखानंद जी हो चुके थे, वो भी और ये रमा भारती वो भी वहीं रहने लगे। और सुखानंद जी ने अनंतानंद जी महाराज से गुरुदेव विरचित वैष्णव मताब्ज भास्कर एवं आनंद भाष्य आदि का प्रस्थानत्रयी का भाष्य ये सब अध्ययन कर लिया। भक्तों, सत्संग की बहुत आवश्यकता होती है। दीक्षा जरूरी है ही, लेकिन दीक्षा के बाद सत्संग भी चाहिए। तो चंद्रहरि की दीक्षा हो चुकी थी, सुखानंद नाम गुरुदेव ने प्रदान किया था और अब उनको अन्य गुरु भाइयों के सत्संग में उपस्थित रह करके सत्संग का लाभ प्राप्त हुआ। एक दिन श्री सुखानंदाचार्य जी महाराज जो चंद्रहरि थे, अब सुखानंद हो गए और सुखानंदाचार्य जी कहे जाते थे।
तो सुखानंदाचार्य जी की माता संध्या समय सत्संग उठते उठते स्वामी जी के दर्शनों को आई। आई तो थी स्वामी जी को जलीकटी सुनाने कि आपने मेरे पुत्र को वैरागी बना दिया, परंतु महाराज जी के दर्शनों से उनका अमर शांत हो गया और अपने प्रिय पुत्र को विरक्त वेश में देखकर प्रसन्न हो गए। उन्होंने पुत्र के ललाट पर जो तेज देखा उससे उनकी आंखें चौंधिया गई। उनको इस बात से संतोष हुआ कि उनकी तपस्या सार्थक हुई, कोख पवित्र हुई और संसार में जन्म लेने का फल प्राप्त हो गया। दूसरे दिन आचार्य चरण ने भारती जी को आज्ञा किया कि आप दोनों मूर्ति श्री चित्रकूट धाम चले जाइए और वहीं भजन कीजिए, क्योंकि यहाँ सुखानंद के कुटुंबी जन रहते हैं। यहाँ काशी में इनका ननिहाल है, माँ नानी ये सब हैं यहाँ, तो यहाँ इनके लिए ठीक नहीं रहेगा। कुटुंबीजनों से संसर्ग बना रहेगा तो भजन में बाधा पड़ेगी, वैराग्य में बाधा पड़ेगी। रमा भारती को गुरुदेव भगवान ने आदेश किया कि आप भी साथ में जाओ चित्रकूट और सुखानंद को भी ले जाओ, वहाँ वैराग्य पूर्वक भगवान की भक्ति कर सकेंगे। इसलिए जगत गुरु भगवान की आज्ञा से, रामानंद भगवान की आज्ञा से दोनों लोग श्री रामगिरी अर्थात कामदगिरी चित्रकूट के लिए प्रस्थान किए। और जब वे महर्षि वाल्मीकि के पुनीत आश्रम पर पहुंचे तब विशाल अश्वत्थ वृक्ष के नीचे आसन लगाकर समीप में बहती हुई नदी में स्नान करने गए। उस समय वहां कोई नहीं था। संध्या समय की सुहावनी शांति विराज रही थी। वे दोनों संत लोग तट पर बैठकर तरंग की अपूर्व छटा निहारने लगे। उन लहरियों पर खेलता और मचलता हुआ एक सुंदर शिशु दिखाई पड़ा। ये समझकर कि शिशु लहरियों के चपेट में पड़कर जलमग्न हो जाएगा, उसकी रक्षा करनी चाहिए। भारती जी गंगा में कूद पड़े और तैरते हुए तुरंत वहां पहुंचे और उसे पकड़ने के लिए जैसे ही हाथ बढ़ाया कि शिशु ने हंस दिया और पालथी मार करके जल पर बैठ गया, ध्यानावस्थित हो गया।
और निश्चल, निश्चिंत हो गया। अब निश्चय हो गया कि वो साधारण शिशु नहीं है, असाधारण है। वो जल पर शासन करता है, जल उसे डुबाने में समर्थ नहीं है। तरंगों के साथ खेलना उसका स्वभाव है। तब ऐसा शिशु वास्तव में कौन है? संभवतः कोई योगी पुरुष है। यही सोच समझ करके भारती जी स्नान करके किनारे चले गए, किंतु दृष्टि ध्यानी शिशु पर ही लगी रही। सुखानंदाचार्य जी उठे, ज्यों ही नदी में डुबकी मारे त्यों ही शिशु का ध्यान भंग हुआ और वो उछल कर उनकी गोद में आ गया। दोनों हाथों से उसे उठाए हुए बाहर आए। भारती जी ने अपना गैरिक वस्त्र बिछा दिया, उसी पर वो शिशु बैठा दिया गया और फिर वो ध्यान मग्न हो गया। श्री सुखानंदाचार्य जी ने भी अपना गैरिक वस्त्र धारण किया। दोनों पूजा पाठ से निवृत्त होकर के शिशु के पास बैठ करके ध्यान भंग होने की प्रतीक्षा करने लगे। कुछ समय बाद शिशु के नेत्र खुले। उसने विशाल चक्षुओं से इन दोनों संतों को देखा और तुरंत महाराज जल में उछल गया, जल पर पालथी मारकर बैठ गया। किंतु अब की बार ध्यान मग्न नहीं हुआ, नासाग्र भाग पर दृष्टि जमाए बैठा रहा। हाँ, कभी कभी सुखानंद जी की ओर देख लेता था। श्री सुखानंद जी महाराज पूरी दृष्टि से किसी वस्तु को देखते नहीं थे, बचपन से ऐसी दृष्टि थी उनकी। आज तीसरी बार पूर्ण विकसित नेत्र से शिशु की ओर देखते ही रह गए और दोनों ने प्रत्येक को अपनी अपनी ओर आकर्षित किया। आंखें लड़ गई, चोटें जैसे चल गई हों। उसका प्रभाव दोनों के हृदय पटल पर पड़ा और चांदनी रजनी में बैठे भारती जी की इस अद्भुत दृश्य को देख रहे थे। भारती जी भी देख रहे थे इस अद्भुत दृश्य को और आश्चर्यचकित बारी बारी से दोनों ओर देखते रहे। इस दृश्य का कुछ भी रहस्य उनकी समझ में नहीं आया। बुद्धिपूर्वक विचारने की भरपूर चेष्टा किए, परंतु निष्फल। इतना ही समझ सके कि यह अवश्य योग युक्त प्राणी है। संभवतः महर्षि वाल्मीकि ही शिशु रूप में प्रकट हुए।
इसके आगे अनुमान करने का कुछ आधार भी नहीं था। विचित्र बात यह है कि सुखानंद जी की ही और शिशु का लक्ष्य था, उन्हीं की गोद में वो आया था। इसका क्या कारण है? इसको समझने में भारती जी की बुद्धि चकरा रही थी। उन्होंने स्वभावतः प्रश्न किया, हे बाल भगवान, आप कौन हैं बताइए, और मेरे प्यारे पूर्व शिष्य को क्यों प्यार भरी दृष्टि से देख रहे हैं? इसका कुछ उत्तर नहीं मिला। अब उन्हें निश्चय हो गया कि अन्य शिशुओं की तरह ये शिशु भी कुछ बोल नहीं सकता, किंतु बाद में धारणा मिथ्या सिद्ध हुई, क्योंकि दोबारा दृष्टि लड़ते ही वो बोल उठा, तिल तोड़ता को। इसका तात्पर्य सुखानंद जी ने चाहे जो समझा हो, परंतु भारती जी कुछ नहीं समझ सके। भारती जी ने इतना ही समझा कि शिशु बोल सकता है। और शिशु क्या बोला था? तिल तोड़ता को। महाराज भारती जी तो इतने समझे कि गूंगा नहीं, यहाँ बोल सकता है, इसलिए फिर दूसरा प्रश्न किया, तिल तोड़ता को का क्या तात्पर्य है? शिशु ने कहा, अपने शिष्य से पूछ लेना। उन्हीं के प्रति ये वाक्य कहा गया और उसके भेद को भी समझ गए। इस उत्तर से वे संतुष्ट हुए। सुखानंद जी ने तीसरा प्रश्न किया, आपकी इस अहेतु की कृपा का क्या कारण है? उसने कहा, निर्हेतु की कृपा करने वाले भगवान की प्रेरणा से। सुखानंद जी फिर बोले कि तब तो मुझ पर भगवान की असीम कृपा है, वैसी जैसे हमारे गुरुदेव जी की। शिशु गुरु और हरि में कोई भेद, शिशु बोला कि गुरु और हरि में कोई भेद नहीं, आपके गुरु तो स्वयं हरि हैं। इस सिद्धांत के वास्तविक उदाहरण हैं। जो कुछ कहना था संकेत से कह दिया और हृदय ने हृदय को संक्षेप में समझा दिया। अब तुम चित्रकूट जा रहे हो, चाव से जाना और भाव से रहना, आ पड़े तो सहना, किसी से कुछ न कहना न चाहना। महाराज सुखानंद जी सावधानी से सुन रहे थे। शिशु लीला का तात्पर्य ये मंद बुद्धि भली भांति नहीं समझ सका। उसे समझा कर कहिए कि क्या रहस्य है। शिशु की कोमल अवस्था तरंगों की चपेट और भंवर की भ्रामरी चक्रव्यूह, शिशु का पलथी मारकर जल पर बैठकर ध्यान करना, इस सब का क्या अभिप्राय है?
तो शिशु जो था वो बोला, मायामय की माया का नग्न नृत्य है, जागृत और स्वप्न दोनों में यह नृत्य होता है। दृश्यत्व और अदृश्यत्व दोनों में समान होने से व्याप्त विशिष्ट हेतु रूपी क्षुब्ध जल पर आसन जमाकर ध्यान लग सकता है। बस आप समझे, चित्रकूट में इसकी आवश्यकता होगी, इसलिए शिशु लीला के रहस्य को याद रखना, इतना ही कहना था। अब मैं जाता हूँ। महाराज वो शिशु वहीं अदृश्य हो गया और किसी को पता ही नहीं चला कि वो कौन था, वो शिशु और कहाँ चला गया। भगवान की लीला भगवान ही जाने। दोनों पथिक जो दोनों संत थे, उनके आपस में शिशु के विषय में रात भर सत्संग हुआ कि कौन था, कौन था। वेदांत की गंभीर गुत्थियां सुलझाई गईं, बड़ा आनंद रहा, सत्संग होता रहा, शिशु के विषय में जानने की कोशिश करते रहे। उदित मयंक ने निज समाज सहित उस एकांत प्रदेश को सुषमा से भर दिया और गंगा ने संपूर्ण गगनचारियों को अपने उदर में उतार कर प्रसिद्ध कर दिया कि सारा ज्ञान ध्यान भक्ति के पेट में समा जाता है। महाराज भगवान जो ना पात्र के अनुसार लीला करते हैं। ये कठिन लीला थी इन महान ज्ञानी दो संतों के लिए। आगे ये लोग चित्रकूट जाते हैं, उस बात को मैं सुनाऊंगा फिर। अभी महाराज जी और इन संतों के चरणों में प्रणाम करके यहीं विराम दे रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे राधे। सियावर रामचंद्र की जय, श्री रामानंद भगवान की जय।